किशान सातियों हमारे चैनल सेनिक मस्रूम खेती में आपका स्वागत है सभी किशान सातियों को मेरी राम किशान सातियों मैं शुविदार जग्दिर सिंग चुहान आए मिलते हैं डॉक्टर महिष राना जी कि आपका हमारे चैनल मस्रूम खेती में शुवागत है जैसा कि हम आप से हमेशा मिलते रहते हैं और मस्रूम जगत में आप पर हम एक सैपाटी भी हैं एक ही गुरूप में हैं तो आज हम जाना चाहेंगे कि आपने अपना जो एक ग्यावू हैं जो खुद आप उपने खेतों में तयार करते हैं इसको फैलाते हैं इसको सुखाते हैं और इसको जो है आप जो इसको पीश कर अर्श के पैकेट बनाते हैं तो यह किस तरीके से करते हैं और आपके दुमाग में यह बात कैसे आई कि मैं अपने प्रोड़क को डायट में पहुंचाओं और ज्यादा मुना सब्भाइब धे इस टो आपने सोचा कि मैं अपने जोए गेहों को खुद ही जो है जट पर और दॉरेट ग्राकों तक जो है इसको सप्लाइब की जाए या होल्सेल में दुकानदारों को दिया जाए तो आपका कहां है चक्की कौन सी है देखिए चक्की है इसको आटा भी इसमें तयार होता है देखिए ये मक्के का आटा है और इसको जो है इन्होंने तयार करके और ग्रहाकों को डारेक्ट जो है ये सप्लाई करते हैं देखिए किसान चक्की आटा के नाम से इन्होंने ब्रांड बनाया हुआ है और यह देखिए इसकी पैकिंग कर रहे हैं इस तरीके से यह पैकिंग मशीन है बहुत सिंपल तरीके से जो है यह पैकिंग हो जाता है इस तरीके से हो गया और यह इस तरीके से जो है यह पैकिन कर दिया यह देखिए इसमें यह कितने वजन के हैं यह पांच किलो का पैकेट है और यह जो है दस-दस किलो के हैं अब अग्या की क्वालिटी देखिए मकी का अटा है इसको चानने की भी जरूत नहीं है इसको उन्होंने चक्की में इतना एज़ेस्ट किया हुआ है कि आपको इसमें जरूत नहीं फाइवर इसके अंदर ही रहेंगे जो कि चानस के रूप में बहार निकाल देते हैं हम लोग तो वो काफी नुक्षान होता है तो इस तरीके से यह आटा तयार किया हुआ है और इस कट्री में दिखाईए यह देखिए यह ग्यहों का कितना बढ़िया आटा देखिए बिल्कुल सुद्ध और बहुत लाजवाब फूली फूली रोटिया इन्होंने अपनी चक्की में अपने गेहों के द्वारा यह ग्रहागों को नेचुरल तरीके से ग्रहाओं तक पहुचा रहे हैं और एक रिगत शील किसान के रूप में उभर कर छेत्र में सामने आए है हाँ तो डॉक्टर साब मैं जानना चाहूंगा कि जैसे आपने यह आटे के बैक तैयार किया है यह पांच किलो का है तो यह आप मार्केट में या ग्रहाग को डारेक्ट कितने रुपे पर केजी के इसाब से दे रहे हैं 20 रुपे किलो चाहे ग्रहाक ले या दुकान दार ले किशान साथियो आपने देखा कि डॉक्टर महेश राना किस तरीके से जो है अपने ही खेती करके अपनी जमीन में और उन गेहों को खुदी जो है आटा चक्की में इसका गेहों को आटा बना कर और उसको डारेक्ट जो तो मैं वीडियो के इन्त में कहना चाहांगा कि मेरी कोशिस और आपको अगर अच्छी जानकारी मिली है तो आप हमारे चैनल सेनिक मसरुम खेती को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें किसी प्रकार के शुझाब के लिए या जानकारी के लिए आप डिस्क्रिम बॉक्स में वाट्चप नमबर आपको मिल जाएगा और आप अपने कमेंट्स या वाट्चप से आप बात कर सकते हैं, कोई कमेंट्स दे सकते हैं या बात करके आपको उसकी जानकारी दे दी जाए हैंने बाद